Hello everyone, welcome back to the class. तो हम कर रहे हैं अपनी क्लासेस में MCQ questions from accounting for ESI deputy director exam. तो आज उसी सीरीज को हम आगे बढ़ाएंगे और कुछ और क्वेश्चंस जो कि रेलेवेंट हैं हमारे ESI deputy director exam के लिए उनको डिस्कस करेंगे। और अगर आप प्रिपेयर कर रहे हैं ESI deputy director exam के लिए तो जल्दी से anuj jindal dot in पे जाइए, anuj jindal पे जाके ESI के एक कोर्स पे जाके एनरोल कर लीजिए। वहाँ पे डिटेल्ड वीडियो हर एक टॉपिक की विद पीडीएफ्स अवेलेबल है। तो चलो अब accounting के क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। सो, पहला क्वेश्चन है, a machine is a machine is purchased for rupees ten thousand which was wrongly recorded in the purchase book. Due to this error trial balance will show difference of ten thousand, show not show any difference, show the difference of rupees twenty thousand and show a difference of five thousand. तो क्वेश्चन में हमें क्या गिवन है कि कंपनी ने एक मशीन परचेज करी और परचेज करने की बजाय परचेज करने के बाद उन्होंने क्या करा, उसे परचेज अकाउंट में रिकॉर्ड कर लिया। देखो जो परचेज अकाउंट होता है वो हमारा किस पर्पस के लिए होता है, सिर्फ परचेजेस रिकॉर्ड करने के लिए। तो सर आप बोलोगे कि भाई परचेजेस ही तो हैं ये, तुम बोलोगे सर ये परचेजेस ही तो करें हैं, लेकिन परचेज बुक में हमारा परचेज अकाउंट में क्या रिकॉर्ड होता है, सिर्फ वो परचेजेस जो कि हमारे सेल के लिए होती हैं, मतलब जो बिजनेस के लिए इंपॉर्टेंट होती हैं, मतलब बिजनेस के लिए होती हैं। जैसे अगर मैं बात करूं, मैं ट्रेड करता हूं शर्ट्स में, शर्ट्स को बाय एंड सेल करता हूं, तो मैं जब शर्ट्स खरीदूंगा वही अमाउंट, वही ट्रांजैक्शन हमारी परचेज अकाउंट में जाएंगी, और कोई फर्नीचर बिल्डिंग वगैरह खरीदूंगा तो वो हमारा परचेज अकाउंट में नहीं जाएगा। तो इधर क्या हुआ, अकाउंटेंट ने गलती कर दी। गलती क्या करी कि जो मशीन अकाउंट है उसे भी परचेज अकाउंट में डाल दिया। अब हमसे क्वेश्चन पूछा हो गया है कि ट्रायल बैलेंस में क्या एरर होगा। देखो जब नॉर्मल एंट्री करते हैं हम तो क्या एंट्री होती है, अगर हम मशीन परचेज करते हैं तो यही एंट्री होती है, machine account debited cash account credit, ये एंट्री होती टेन थाउजेंड टेन थाउजेंड से। अब हमें बोला गया है जो रॉन्गली रिकॉर्ड हुई है वो कहां चली गई है, परचेज अकाउंट में। मींस हमने किया क्या होगा, परचेज अकाउंट डेबिट कर दिया होगा टेन थाउजेंड रुपीज से, और हमारा कैश अकाउंट क्रेडिट हुआ होगा टेन थाउजेंड रुपीज से, यही हुआ होगा। देखो होना ये था, अकाउंटेंट ने कर ये दिया, और हमारा क्वेश्चन है कि भाई ट्रायल बैलेंस में क्या इफेक्ट आएगा।
अब सोचने वाली बात है, देखो ट्रायल बैलेंस क्या होता है हमारा, डेबिट और क्रेडिट का वही सारा पूरा इंफॉर्मेशन होती है। इधर क्या होना था कि डेबिट में भी टेन थाउजेंड जाने थे, क्रेडिट में टेन थाउजेंड जाने थे। हुआ क्या, डेबिट में भी टेन थाउजेंड गए ही हैं और क्रेडिट में भी टेन थाउजेंड गए हैं। मींस हमारा जो ट्रायल बैलेंस है वो तो मैच करेगा ही करेगा, चाहे गलत से करे, चाहे मशीनरी अकाउंट की बजाय हमारा परचेज अकाउंट डेबिट हो रखा है, लेकिन डेबिट तो हो रखी है अमाउंट। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, जो हमारा ट्रायल बैलेंस है उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा। तो हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा option number B, not show any difference. Trial balance गलती कब देता है कि भाई मैंने मशीनरी को थाउजेंड से कर दिया और परचेज को टेन थाउजेंड रुपीज से कर दिया। मशीनरी अकाउंट को डेबिट थाउजेंड रुपीज से और परचेज अकाउंट को क्रेडिट टेन थाउजेंड से। अब ये नाइन थाउजेंड रुपीज का डिफरेंस क्रिएट हो गया, जिससे हमारे ट्रायल बैलेंस में डिफरेंस आएगा। ठीक है, चलें आगे। ये हमारी कौन सी गलती थी, ये पोस्टिंग की गलती करी है अकाउंटेंट ने। पोस्टिंग की गलती में क्या होगा, हमारा ट्रायल बैलेंस मैच होगा, बिल्कुल होगा। चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, under what circumstances the drawer and the payee is the same person with reference to bill of exchange. तो बिल ऑफ एक्सचेंज क्या होता है, बिल ऑफ एक्सचेंज एक डॉक्यूमेंट होता है, डॉक्यूमेंट होता है जो क्या होता है, ड्रॉअर ड्रॉई को देता है। देखो बिल ऑफ एक्सचेंज में क्या होता है, तीन पार्टीज होती हैं, कौन कौन, एक होता है ड्रॉअर, एक होता है ड्रॉई और एक होता है पेई। एक एग्जांपल के तौर पे पूरा बिल ऑफ एक्सचेंज समझा देता हूं आपको। मान लीजिए ए ने गुड्स सेंड, अ, क्रेडिट पे बेचे बी को, ए ने गुड्स क्रेडिट पे बेचे बी को। अब ए परेशान है कि भाई बी फ्यूचर में पेमेंट करे ना करे, तो ए ने क्या किया, एक बिल क्रिएट किया और बी के पास भिजवा दिया कि इस पे लिखा हुआ था कि हाँ बी ने थ्री मंथ्स के बाद मेरे को इतनी पेमेंट करनी है। ठीक है, बी ने उस बिल पे साइन कर दिया और ए को वापसी कर दिया। तो हमारा ड्रॉअर कौन हो गया, ए, जिसने मटेरियल सेल करी है। बी कौन हो गया, परचेजर, और ये हमारा क्या हो गया, ड्रॉई, है ना। ए कौन है हमारा, ड्रॉअर, और बी कौन होता है, ड्रॉई, जिसने सामान खरीदा है। और पेई कौन होता है, पेई वो बंदा होता है जिसको बी ने पैसे देने हैं। अब बी को पैसे किसको देने हैं भाई, ए को, तो मतलब हमारा ए ही पेई हुआ, ए ही पेई होता है। लेकिन अगर सोचो जो ये बिल ऑफ एक्सचेंज है, ए ने उठा के किसी और को दे दिया, ए ने लेट सपोज एक्स को दे दिया कि ये लो बी से मेरे को पेमेंट आनी है, आप ले लेना। तो अब बी को पेमेंट किसको करनी पड़ेगी, ए को या एक्स को, एक्स को करनी पड़ेगी। तो उस केस में पेई कौन हो जाएगा, हमारा एक्स। अब हमें चेक करना है किस कंडीशन पे हमारा जो ड्रॉअर है, जैसे ड्रॉअर हमारे इस केस में कौन है, ए, वो पेई के बराबर हो जाता है, मतलब पेई सेम रहते हैं, वो दोनों इंडिविजुअल सेम रहते हैं। देखो अब ऑप्शंस क्या होते हैं जब हम बिल ऑफ एक्सचेंज पढ़ते हैं, तो बिल ऑफ एक्सचेंज में हमने पढ़ा था कि जो ए है, जो ड्रॉअर है, ये ड्रॉअर है, ये अपने बिल को कुछ भी कर सकता है। क्या क्या कर सकता है, या तो बैंक में जाके इंडोर्स करा सकता है।
बैंक में जाके बैंक में जाके डिस्काउंट करा सकता है। बैंक में जाके डिस्काउंट करा सकता है, इसका मतलब क्या कि लेट सपोज ए को पैसे की जरूरत है, अब बी के पास से जो पेमेंट आनी है वो तो थ्री मंथ्स के बाद आनी है। जब थ्री मंथ्स के बाद आनी है उससे पहले अगर ए को मनी की रिक्वायरमेंट है तो वो बैंक पे जाएगा और बैंक से बिल ऑफ एक्सचेंज देके कैश ले लेगा, या तो वो किसी और थर्ड पार्टी को ट्रांसफर कर देगा, या तो वेट करेगा थ्री थ्री मंथ्स तक के लिए कि बी उसे पेमेंट करे। यही चीजें होती हैं। तो अब किस केस में हमारा जो ड्रॉवर है और पेई सेम होंगे? अगर ए उस बिल ऑफ एक्सचेंज को अपने पास ही रखता है थ्री मंथ्स तक, तो उस केस में क्या होगा, जो हमारा ड्रॉअर होगा और जो पेई होगा वो सेम ही पर्सन हो जाएंगे। अगर ए ने वो बिल ऑफ एक्सचेंज बैंक को दे दिया या इंडोर्स कर दिया किसी और के नाम पे, तो बी उसको पेमेंट करेगा, तो ए के पास तो आएंगे नहीं, तो मतलब पेई और ड्रॉअर अलग हो जाएंगे। तो जिस केस में ए अपने पास रिटेन करता है, होल्ड करता है बिल ऑफ एक्सचेंज, उस केस में हमारा क्या होता है, ड्रॉअर और पेई सेम होते हैं। तो अब चेक कर लेते हैं कौन सा ऑप्शन हो जाएगा। When the drawer discounts the bill with the bank, तो गलत, क्यों भाई, इसमें तो जो बी है किसको पेमेंट करेगा, बैंक को पेमेंट करेगा, तो बैंक हमारा पेई बन जाएगा। When the drawer endorse the bill to third party, मतलब ए ने हमारा बिल किसी और को दे दिया, एक्स को दे दिया, तो इस केस में एक्स हमारा पेई बन जाएगा। When the drawer holds the bill till the date of maturity, तो हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C, when the drawer holds the bill till the date of maturity. और अगला क्या है, when the drawer dishonour the bill, इसमें तो पेमेंट ही नहीं हो रही, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारा option number C. Give me a second, ठीक है, चलें आगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है अब हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, X limited forfeited 20 shares of rupees 10 each, rupees 8 called upon on which John had paid a application and allotment money of rupees 5 per share. Of these 15 shares were reissued to Parker as a fully paid of rupees 6 per share. What is the balance in the share forfeit, forfeiture account after the relevant amount has been transferred to capital reserve account? तो पूरे क्वेश्चन में हमें एक अकाउंट वो शेयर इशू और फॉरफीचर की बात बताई गई है। हमें बताना है कि जो फॉरफीचर में अमाउंट बचेगी वो कितनी बचेगी। देखो फॉरफीचर में अमाउंट जाती कौन सी है, सबसे पहला क्वेश्चन तो उठना चाहिए हमारे पास। फॉरफीचर में वो अमाउंट जाती है जो शेयर्स हम कैंसिल कर देते हैं। मान लीजिए हमने कुछ शेयर्स इशू करे और लेट सपोज एक्स ने उसे पेमेंट नहीं करी, जब एक्स ने पेमेंट नहीं करी इनके शेयर्स हम कैंसिल कर देते हैं, तो एक्स ने जो पहले पेमेंट करी होती है एप्लीकेशन अलॉटमेंट या कॉल मनी, कॉल मनी के टाइम पे, उस अमाउंट को हम कहाँ ट्रांसफर कर देते हैं, फॉरफीचर अकाउंट में, और बाद में जब रीइश्यू करते हैं तो उसे यूटिलाइज करते हैं डिस्काउंट पर्पज के लिए। तो अब क्वेश्चन में हम ट्रांजेक्शन देखें क्या बोला हुआ है, X limited forfeited 20 shares of rupees 10 each, 8 called up. 8 called up का मतलब क्या, 10 रुपीज का शेयर था तो कंपनी ने अभी सिर्फ 8 रुपीज मंगवाए हैं, जिसमें से जॉन ने कितने पे कर दिए हैं, एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट मनी पे कर दी है 5 रुपीज की।
मतलब जॉन के टोटल पैसे कितने आए हुए हैं हमारे पास? कंपनी के पास ट्वेंटी शेयर्स के लिए, ट्वेंटी शेयर्स के लिए जॉन के आए हुए हैं total twenty into five hundred rupees. मतलब जब हमने शेयर्स को कैंसिल किया होगा तो हमारे फॉरफीचर अकाउंट में कितने पैसे गए होंगे? हंड्रेड रुपीज। कितने शेयर्स के लिए? ट्वेंटी शेयर्स रुपीज के लिए, क्योंकि जॉन ने हमें फाइव रुपीज पर शेयर के अकॉर्डिंग पेमेंट कर रखी थी, बाकी पेमेंट नहीं करी उसने थ्री रुपीज की जो भी कॉल मनी रही होगी। तो हमने फॉरफीचर में कितने ट्रांसफर कर देने हैं? हंड्रेड रुपीज, हंड्रेड रुपीज करे होंगे। उसके बाद क्या हुआ, फिफ्टीन शेयर्स रीइश्यू हुए हैं। फिफ्टीन शेयर्स मतलब अगर मैं इस हंड्रेड रुपीज को डिवाइड करूं, टोटल ट्वेंटी शेयर्स है, तो एक जगह हो जाएंगे फिफ्टीन शेयर्स, एक जगह हो जाएंगे फाइव शेयर्स, तो ये हो जाएगा हमारा थ्री रेशियो वन, जो कि आ जाएगा सेवेंटी फाइव रुपीज और ट्वेंटी फाइव रुपीज। देखो ये वाले पोर्शन के शेयर्स हम रीइश्यू कर रहे हैं, ये वाले रीइश्यू नहीं कर रहे। आगे क्या बोला गया है, fully paid of rupees six per share. जो रीइश्यू करे हैं वो सिक्स रुपीज में करे हैं, मतलब कितने रुपए का डिस्काउंट दे दिया, फोर रुपीज का डिस्काउंट, फोर रुपीज का डिस्काउंट फिफ्टीन शेयर्स पे, मतलब सिक्सटी रुपीज दे दिया। ये फिफ्टीन रुपीज कहाँ ट्रांसफर हो जाएंगे हमारे कैपिटल रिजर्व में। ये फिफ्टीन रुपीज कहाँ ट्रांसफर हो जाएंगे कैपिटल रिजर्व में। यही करते हैं जब हम accounting एंट्रीज पास करते हैं। और बचे हुए ट्वेंटी फाइव जो शेयर्स हमने रीइश्यू नहीं करे वो फाइव रुपीज, फाइव शेयर्स की अमाउंट ट्वेंटी फाइव रुपीज अभी भी कहाँ पड़ी होगी, फॉरफीचर अकाउंट में। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी ट्वेंटी फाइव rupees. समझ आया? हमें ध्यान रखना है रीइश्यू करते वक्त कि भाई जो शेयर्स रीइश्यू नहीं हो रहे उसकी अमाउंट वो फॉरफीचर में अभी भी पड़ी रहेगी। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following statement is true? A debenture holder is the owner of the company. क्या डिबेंचर होल्डर ओनर होते हैं कंपनी के? बिल्कुल गलत। क्यों सर? हमारे डिबेंचर होल्डर ओनर नहीं होते, ओनर कौन होते हैं? Equity share holders. Equity share holder लिखा होता तो मैं टिक करता। अगली स्टेटमेंट क्या है? A debenture holder gets his money back only on the liquidation of the company. तो ये भी स्टेटमेंट गलत, ये भी इक्विटी शेयर्स के लिए लिखी गई है। डिबेंचर होल्डर की जो भी टाइम होता है, फाइव ईयर, टेन ईयर, ट्वेंटी ईयर, जो भी टाइम लिमिट होती है उसके अकॉर्डिंग उन्हें पे किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? A debenture holder receives interest only in the event of profit. ये भी गलत है। चाहे कंपनी को प्रॉफिट हो या ना हो, डिबेंचर होल्डर्स का जितना इंटरेस्ट जाना होता है वो पे होता ही होता है। लास्ट स्टेटमेंट क्या है? अब मतलब ऑब्वियस है ये हमारी सही होगी। A debenture is issued at discount can be redeemed at premium. अगर कोई डिबेंचर डिस्काउंट पे इशू किया गया तो उसे प्रीमियम पे रिडेम्पशन किया जा सकता है। तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा? Option number D.
ठीक है, चलें एक क्वेश्चन और डिस्कस कर लें। तो एक क्वेश्चन और कर लेते हैं। Profits can be fraudulently inflated by, profits को कैसे बढ़ाया जा सकता है? जैसे कंपनी में सुना है कि हमने बैलेंस शीट को चेंज कर देते हैं ताकि प्रॉफिट्स ज़्यादा दिखें, तो किस केस में हमारे प्रॉफिट्स बढ़ेंगे अगर कंपनी कुछ ये घपला कर रही है? चार, इन चार घपलों में से किस केस में हमारे प्रॉफिट ज़्यादा बढ़ेंगे? तो पहला क्या है, सप्रेशन ऑफ सेल्स रिटर्न। देखो अब इस क्वेश्चन को करना है तो प्रॉफिट क्या होता है हमारा, सेल्स माइनस कॉस्ट, यही होता है profit. Let suppose sale hundred rupees की है और कॉस्ट है सिक्सटी रुपीज़ की, तो प्रॉफिट कितना हो गया, फोर्टी रुपीज़ का। अगर कंपनी सप्रेस करेगी अपने सेल्स रिटर्न को, उससे प्रॉफिट बढ़ेंगे या कम होंगे, हमें ये चेक करना है। लेट सपोज कंपनी ने अपने सेल्स रिटर्न को दिखाया नहीं, अगर दिखाती, अगर शो करती, उन्हें रिकॉर्ड करती तो प्रॉफिट क्या होता है? देखो सेल्स रिटर्न को हम क्या करेंगे, पहले हमारी सेल्स हुई थी हंड्रेड रुपीज़ का, लेकिन कुछ सेल्स वापसी आ गई, तो हम सेल्स को, सेल्स, सेल्स रिटर्न को सेल्स में से माइनस कर देते हैं, तो सेल्स की अमाउंट कितनी रह जाती है हमारी, एटी रुपीज़, तो एटी और कॉस्ट कितनी रह जाती है, ट्वेंटी। देखो अगर कंपनी सप्रेस ना करती तो प्रॉफिट कितना होता है, ट्वेंटी रुपीज़ का, लेकिन अभी सप्रेस कर रही है, नहीं शो कर रही, तो प्रॉफिट कितना हो रहा है, फोर्टी रुपीज़ का। तो इस केस में क्या हो रहा है, हमारे प्रॉफिट्स बढ़ रहे हैं। तो मतलब पहले ही हमें पता चल गया कि सप्रेशन ऑफ सेल्स रिटर्न से क्या होता है, प्रॉफिट बढ़ता है। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। तब भी एक बार हम बाकियों को भी चेक कर लेते हैं। तो बाकी क्या कह रहे हैं, treating capital expenditure as expense. जब कैपिटल एक्सपेंडिचर को कंपनी एक्सपेंस ट्रीट करेगी मतलब उसकी कॉस्ट बढ़ जाएगी, जब कॉस्ट बढ़ जाएगी तो प्रॉफिट कम होगा, बढ़ेगा नहीं बल्कि। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, over estimation of liabilities. Over estimation of liabilities क्या रहेगा कि मतलब लाइबिलिटीज को रिकॉर्ड करा, तो ये तो बैलेंस शीट का पार्ट हो जाता है, वैसे ही हटा देंगे। लास्ट क्या रहेगा, ओमिशन ऑफ प्रीपेड एक्सपेंसेस। तो प्रीपेड एक्सपेंसेस क्या होते हैं कि कंपनी ने जो पहले खर्चे कर दिए, देखो वो करंट ईयर की बैलेंस शीट में तो वैसे भी रिकॉर्ड नहीं होने थे पी एंड एल में, सॉरी करंट ईयर की बैलेंस शीट में जाने थे, प्रॉफिट एंड लॉस में तो वैसे ही रिकॉर्ड नहीं होने थे क्योंकि वो प्रीपेड थे, तो वो तो पहले कोई प्रॉफिट में चेंज नहीं करेंगे। ठीक है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, option number A, suppression of sales return. तो अब ये एक लास्ट क्वेश्चन, इसको आपको आंसर हमेशा क्या करना होता है, कमेंट बॉक्स पे। तो क्वेश्चन क्या है, dividend paid by the firm is always part of financing activity. अच्छा, असर्शन दे रखा है और रीजनिंग दे रखा है, और रीजनिंग क्या है, final dividend is paid by every firm during the year. तो आपके अकॉर्डिंग कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, जल्दी से कमेंट बॉक्स पे आंसर देके बताइए। ठीक है, that's all for today, bye bye, take care, see you soon.